हेलो दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि इंडक्शन motor zero speed पर भी चलती है? ये कोई जोक नहीं है, it's true. Motor really runs at zero speed yet offering 200% torque. मतलब motor रुकी रहेगी लेकिन आप शाफ्ट नहीं घुमा पाएंगे। ये से मैजिक पॉसिबल है VFD के वेक्टर control से। इसी वेक्टर control के कारण ही डीसी motor आज आउट ऑफ फैशन हो चुकी है। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे what are the various control methods VFD can offers and how to select best suitable for your application. दोस्तों, किसी भी industry में टोटल कंज्यूम्ड एनर्जी का लगभग 50% motors का होता है। राइट कंट्रोल मेथड सेलेक्ट करके ही हम motor से मैक्सिमम टॉर्क और ओवरऑल परफॉर्मेंस एफिशिएंटली अचीव कर सकते हैं, ताकि पावर और downtime कम किया जा सके। ये पॉसिबल है होता है VFD से। चलिए पहले क्विकली देख लेते हैं VFD के अंदर होता क्या है। यहाँ आप देख सकते हैं एक रेक्टिफायर, डीसी कैपेसिटर बस और एक आईजीबीटी कन्वर्टर सेक्शन। ये तीनों मेन चीज़ें होती हैं। PWM technique यानी पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन टेक्निक से IGBTs को बहुत जल्दी ऑन ऑफ किया जाता है और आउटपुट में हमें डीसी वोल्टेज की पल्सेस मिलती है। इन स्क्वायर पल्सेस की रेट एक कैरियर फ्रिक्वेंसी तय करती है, जिससे IGBTs को ऑन ऑफ किया जाता है। जनरली ये कैरियर फ्रिक्वेंसी 2 से 15 किलो हर्ट्ज तक वेरी कर सकती है। मोस्टली इसे 5 किलो हर्ट्ज या फिर एप्लीकेशन के हिसाब से सेट किया जाता है। यहाँ ये बात ऑब्जर्व करने की है कि आउटपुट वोल्टेज वेवफॉर्म में स्क्वायर पल्सेस होती हैं, लेकिन जब इसे motor स्टेटर वाइंडिंग पे अप्लाई किया जाता है तो ये साइनोसॉइडल वेवफॉर्म बन जाती है, क्योंकि स्टेटर वाइंडिंग का जो इंडक्टेंस है वो करंट चेंज का अपोज करता है। रिजल्टेंट आपको साइन वेव मिलती है। आउटपुट वोल्टेज वेवफॉर्म में पल्सेस की विड्थ को वेरी करके साइन वेव की फ्रिक्वेंसी और मैग्नीट्यूड मतलब वोल्टेज को वेरी किया जा सकता है। यह सब पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन टेक्निक से अचीव किया जाता है। स्पीड control के सारे मेथड्स में इस P W technique P W M technique का यूज़ किया जाता है। Motor control methods. एक इंडक्शन motor को मैक्सिमम टॉर्क डिलीवर करने के लिए एक कांस्टेंट फ्लक्स पर डिजाइन किया जाता है। यह फ्लक्स वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के रेशियो वी बाई एफ के प्रोपोर्शनल होता है। फॉर एग्जांपल, एक motor जो 415 वोल्टेज और 50 हर्ट्ज के लिए रेटेड है, वो motor 8.3 के वी बाई एफ रेशियो पर ही बढ़िया काम करेगी, मतलब मैक्सिमम टॉर्क ऑफर करेगी। इंडक्शन motor के सिंक्रोनस स्पीड के इस फॉर्मूले के हिसाब से स्पीड कम करने के लिए जब फ्रिक्वेंसी को कम किया जाता है तो स्टेटर वाइंडिंग की इम्पीडेंस भी कम हो जाती है इस फॉर्मूला के हिसाब से, जिससे motor में ज़्यादा करंट फ्लो करता है, इस कारण फ्लक्स रिक्वायर्ड से ज़्यादा बढ़ जाता है और वाइंडिंग हीट होने लगती है। स्पीड बढ़ाने के लिए जब फ्रिक्वेंसी को बढ़ाया जाता है तो स्टेटर इम्पीडेंस बढ़ जाती है और करंट फ्लो कम हो जाता है, जिससे फ्लक्स वीक हो जाता है और रिक्वायर्ड टॉर्क नहीं मिल पाता। अगर फ्रिक्वेंसी के साथ वोल्टेज को भी वेरी किया जाए तो फ्लक्स हम कांस्टेंट रख सकते हैं। मतलब motor के नेम प्लेट पे जो रेटेड वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के रेशो को कांस्टेंट रखते हुए दोनों को वेरी किया जाए तो टॉर्क को कांस्टेंट रखा जा सकता है।
इसलिए कांस्टेंट टॉर्क के लिए वी बाई एफ रेशो को स्पीड की पूरी रेंज पे मतलब जीरो से फिफ्टी हर्ट्ज तक कांस्टेंट रखा जाता है। ये सब अचीव किया जाता है एक VFD से। अगर आपकी एप्लीकेशन में वेरिएबल टॉर्क की रिक्वायरमेंट है तो वो भी आप VFD से अचीव कर सकते हैं। कैसे, आगे देखते हैं। चलिए पहले स्पीड कंट्रोल के वेरियस मेथड क्या है वो देख लेते हैं, so that we can select best suited application for you. Scalar control method, इसे वी बाई एफ कंट्रोल भी कहते हैं। इस मोड में वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी दोनों को एक साथ वेरी किया जाता है ताकि स्पीड की फुल रेंज में टॉर्क को कांस्टेंट रखा जा सके। यह रेशियो motor की नेम प्लेट पर लिखे रेटेड वोल्टेज रेटेड फ्रिक्वेंसी के रेशियो के बराबर रखा जाता है, जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया था। V by F control method generally बिना स्पीड फीडबैक के यूज़ किया जाता है, इसलिए इसे सेंसरलेस या ओपन लूप कंट्रोल भी कहते हैं। वी बाई एफ कंट्रोल बहुत ही ईजी है, बस VFD में motor डाटा एंटर किया और VFD ready to run. इसलिए स्पीड फीडबैक की ज़रूरत नहीं पड़ती, इवन VFD को ट्यून करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन it is highly recommended to perform auto tuning for stability. इसकी एप्लीकेशन देख लेते हैं क्या क्या है। क्योंकि ये ओपन लूप कंट्रोल है तो इसको मल्टीपल motors को पैरेलल कनेक्ट कर स्पीड कंट्रोल के काम में आता है। ये एप्लीकेशन टेक्सटाइल में स्पिनिंग सेक्शन जहाँ बहुत सारे पूल वाइंडर्स पैरेलल में ऑपरेट करते हैं की स्पीड को कंट्रोल करने के काम आता है। दूसरा, आपके ट्रेवल ड्राइव में जैसे ship loader, unloader machine, stacker reclaimer, wagon tippler charger के ट्रेवल ड्राइव में भी मल्टीपल motors को वेरिएबल स्पीड पर चलाने में काम आता है। अब वी बाई कंट्रोल मेथड को motor की रेटेड स्पीड से ज़्यादा चलाने के लिए इसे मशीनिंग टूल या स्पिनिंग एप्लीकेशन में भी यूज़ किया जा सकता है। लेकिन जब आप motor को ओवर स्पीड पर चलाते हैं और VFD को प्रोग्राम करते हैं, उससे पहले आप ये देख लें कि motor इस चीज़ को अलाउ करती है या नहीं, whether motor is design for over speed और नॉट. इस वी बाई मोड को generally constant torque required application में यूज़ किया जाता है, जैसे कि कन्वेयर बेल्ट हो गए, वी फीडर्स हो गए, एक्सट्रूडर और भी कई एप्लीकेशन हैं जहाँ मतलब हमेशा टॉर्क डिमांड में ही रहता है। एप्लीकेशन जैसे पंप्स या फैंस है, वहाँ वेरिएबल टॉर्क चाहिए होता है, स्टार्टिंग में कम और जैसे जैसे फुल्ली स्पीड पे जाते हैं वहाँ ज़्यादा टॉर्क की जरूरत पड़ती है, मतलब फुल टॉर्क चाहिए होता है। लेकिन ये वेरिएबल टॉर्क वी बाई मोड से कैसे अचीव किया जाए आगे देखते हैं। इसके लिए VFD में फर्स्ट टाइम प्रोग्रामिंग में आपको प्रीसेट VFD पैटर्न सेलेक्ट करना पड़ता है, जो एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट जैसे कांस्टेंट या वेरिएबल टॉर्क के हिसाब से होता है, या आप अपना खुद वी बाई पैटर्न भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये वी बाई पैटर्न कुछ नहीं बल्कि वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के रेशो का एक कर्व है जो एक पर्टिकुलर motor फॉलो करती है। वी बाई पैटर्न ये बताता है कि एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पर motor के अक्रॉस कितना वोल्टेज होगा। ये आप प्रीसेट पैटर्न भी सेलेक्ट कर सकते हैं और या पैटर्न को कस्टमाइज भी कर सकते हैं आप अपनी एप्लीकेशन के हिसाब से।
अब वी बाई मोड के कुछ लिमिटेशंस भी हैं, जैसे कि इसकी कोई गारंटी नहीं कि motor शाफ्ट एक्चुअली में घूम रहा है, फिजिकली घूम रहा है, क्योंकि फिजिकल फीडबैक हमारे पास होता नहीं है इसमें, और आउटपुट फ्रिक्वेंसी को ही स्पीड मान लिया जाता है। इसके अलावा motor का स्टार्टिंग टॉर्क 150% है, वो भी मिनिमम थ्री हर्ट्ज सेट पॉइंट पर, मतलब इससे नीचे भी टॉर्क अवेलेबल नहीं होता। लेकिन ये वेरिएबल टॉर्क एप्लीकेशन जैसे फैंस हो गए, पंप्स हो गए के लिए बहुत है, इनफ है, पर ये मोड स्टार्टिंग में हाई लोड को सर्व नहीं कर पाता, इसलिए ये इसकी लिमिटेशन है। स्पीड रेगुलेशन मैक्सिमम स्पीड का दो से तीन परसेंट है, इसलिए इसमें एक्यूरेट स्पीड कंट्रोल पॉसिबल नहीं है। मिनिमम थ्री हर्ट्ज का स्पीड सेट पॉइंट चाहिए to change in any speed, इससे नीचे VFD रिस्पॉन्ड नहीं करता। VFD मोड में speed control range one is to forty की रेंज में है, मतलब इस रेशो को अगर मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी फिफ्टी से मल्टीप्लाई किया जाए तो ये one point two five hertz आता है, मतलब VFD इससे नीचे की स्पीड पे कंट्रोल नहीं कर पाता। VBIF control with speed encoder, अगर वीबाइफ मोड सेंसरलेस कंट्रोल में एक स्पीड एनकोडर फीडबैक के लिए ऐड किया जाए तो VFD को point zero three percent speed regulation तक चलाया जा सकता है। इसमें एक्यूरेट कंट्रोल पॉसिबल हो जाता है जो सेंसरलेस कंट्रोल में पॉसिबल नहीं है। तो जहां आपको बहुत ही क्लोज कंट्रोल चाहिए वहां आप इस मोड पर जा सकते हैं। इस मोड में आउटपुट वोल्टेज जो है प्रीसेट पैटर्न के अकॉर्डिंग ही होगा। ये कंट्रोल मेथड इतना कॉमन नहीं है। इसमें एनकोडर फीडबैक कार्ड की कॉस्ट और वायरिंग ऐड हो जाती है। इसमें स्टार्टिंग टॉर्क, स्पीड रिस्पॉन्स और स्पीड कंट्रोल रेंज वही सेम है जैसे ओपन लूप या सेंसरलेस कंट्रोल में है। Now vector control, stator के रेस्पेक्ट में रोटर की पोजीशन कहाँ है ये जानने के लिए इस कंट्रोल मेथड का यूज़ किया जाता है ताकि और ज़्यादा क्लोज कंट्रोल अचीव किया जा सकते हैं। ये अकम्प्लिश किया जाता है एक स्पेशल फर्मवेयर, सॉफ्टवेयर एल्गोरिथम और कुछ मैथमेटिकल कैलकुलेशन होती है जो एक VFD प्रोसेस करता है। इस कैलकुलेशन से VFD एक गिवन फ्रिक्वेंसी पर आउटपुट वोल्टेज प्रोड्यूस करता है जो रोटर को मूव करता है या कंट्रोल करता है, just to achieve close accurate speed control. इस मोड में VFD की ऑटो ट्यूनिंग मस्ट है। इसके लिए सबसे पहले motor नेमप्लेट डाटा को VFD में एंटर किया जाता है, उसके बाद VFD में ऑटो ट्यूनिंग प्रोसेस स्टार्ट किया जाता है। ऑटो ट्यूनिंग के बाद VFD most efficient precise speed और टॉर्क कंट्रोल के लिए रेडी हो जाता है। अब ये आखिर ऑटो ट्यूनिंग में VFD करता क्या है? इस फीचर से VFD motor के इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल बिहेवियर का पता लगाता है। इसमें motor की इम्पीडेंस और मैकेनिकल पिकअप रिस्पॉन्स से एक मैथमेटिकल मॉडल ड्रा किया जाता है ताकि VFD अपने motor control के एल्गोरिथम को अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सके, जिससे डिफरेंट स्पीड पर वोल्टेज और करंट रिक्वायरमेंट क्या रहेगा वो रिलेशनशिप निकाला जाता है। VFD मोड की तरह इसमें VFD पैटर्न फिक्स नहीं रहता, रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये V by F relationship change होता रहता है। इस प्रोसेस में motor कोल्ड कंडीशन और अनकपल्ड होनी चाहिए। हॉट कंडीशन में motor इम्पीडेंस में थोड़ा वेरिएशन आ जाता है, सो बेटर है ऑटो ट्यूनिंग कोल्ड कंडीशन में ही किया जाए। पर कभी-कभी motor को अनकपल करना पॉसिबल नहीं होता, इसके लिए VFD में स्टेशनरी मोड का सिलेक्शन होता है। हालांकि इसमें वो एक्यूरेट कंट्रोल नहीं आता, पर सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस अचीव किया जा सकता है।
ना open loop control. Open loop vector control में motor 200 परसेंट तक टॉर्क ऑफर करती है, वो भी बहुत ही लो स्पीड यानी 0.25 हर्ट्ज पर, जिससे आप स्टार्टिंग में हैवी लोड पिकअप भी कर सकते हैं, वो भी टाइट स्पीड कंट्रोल के साथ। Speed control range one is to two hundred तक पॉसिबल है, मतलब आप 0.25 हर्ट्ज तक की लो स्पीड पे भी जा सकते हैं, वो भी टॉर्क को बिना सेक्रीफाई किए। इस कंट्रोल मेथड में स्टेटर की करंट के स्पेस वेक्टर को कंट्रोल करके motor की स्पीड और टॉर्क को इंडिपेंडेंटली कंट्रोल किया जाता है। जैसे डीसी motor में फील्ड और आर्मेचर करंट को इंडिपेंडेंटली कंट्रोल किया जाता है। इस मेथड में कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स को यूज़ करके थ्री फेज सिस्टम को जो टाइम और स्पीड में डिपेंड करता है को दो कोऑर्डिनेट वेक्टर्स में ट्रांसफॉर्म किया जाता है। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। Motor की स्टेटर करंट आई में दो करंट कंपोनेंट होते हैं। एक कंपोनेंट जो रोटेटिंग फ्लक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जिसे हम मैग्नेटाइजिंग करंट आईडी बोलते हैं। दूसरा कंपोनेंट जो टॉर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, उसे टॉर्क प्रोड्यूसिंग करंट आईक्यू बोलते हैं। इन दोनों करंट को दो इंडिपेंडेंट पीआई कंट्रोलर से प्रोपोर्शनल प्लस इंटीग्रल कंट्रोल से कंट्रोल किया जाता है। और टॉर्क प्रोड्यूसिंग करंट जो है आईडी को rotor flux producing current IQ के 90 एंगल पर रखा जाता है, ताकि हमें फुल स्पीड रेंज में हमें मैक्सिमम टॉर्क अवेलेबल हो। अब ये 90 डिग्री क्यों? इस फॉर्मूले को इसमें अगर देखें तो इसमें मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करने के लिए साइन थीटा वन होना चाहिए, इसलिए मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करने के लिए दोनों करंट्स के वेक्टर के बीच में 90 एंगल मस्ट है। यह अचीव किया जाता है वेक्टर कंट्रोल से, ताकि एक डीसी motor की नकल की जा सके, जो मतलब हाई टॉर्क जो है लो स्पीड पे अवेलेबल कराती है। अब डीसी motor में इसलिए कार्बन ब्रशेज को कम्यूटेटर से मैकेनिकली 90 डिग्री पे रखा जाता है, ताकि लो स्पीड पर मैक्सिमम टॉर्क अवेलेबल हो सके। ओपन लूप कंट्रोल को सेंसरलेस कंट्रोल भी कहते हैं, क्योंकि motor के सारे पैरामीटर मैथमेटिकली डिराइव किए जाते हैं। sensorless vector control के लिए एक्यूरेट मैथमेटिकल मॉडल होना चाहिए। इसके लिए VFD को ऑटो ट्यून करना बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है। इस कंट्रोल मेथड में जैसे कि हमने डिस्कस किया, लो स्पीड पर भी टॉर्क हाई टॉर्क अवेलेबल होता है। इस कारण ये हाई टॉर्क इक्विपमेंट को डैमेज भी कर सकता है। यूज़र motor के फॉरवर्ड या रिवर्स डायरेक्शन और मोटरिंग या रिजनरेटिंग मोड में टॉर्क लिमिट को फोर क्वाड्रेंट में सेट कर सकता है। Motor कंडीशन मोटरिंग कंडीशन वो होती है जिसमें motor स्पीड और टॉर्क एक ही डायरेक्शन में हो, जैसे आपके कन्वेयर बेल्ट्स हो गए, फीडर्स, एक्सट्रूडर, सेंट्रीफ्यूज, क्रशर और भी इक्विपमेंट आते हैं। एक motor रिजनरेटिंग मोड में तब आती है जब लोड motor के रोटर को पुल कर रहा हो, मतलब खींच रहा हो। मतलब जब रोटर रोटेटिंग फ्लक्स के रोटेशन से फास्ट रोटेट होता है तो ये जनरेटर की तरह काम करता है। इसमें पावर सिस्टम में रिवर्स एनर्जी फ्लो होती है। अब आपने देखा होगा वीवाइफ मोड में आउटपुट वोल्टेज जो है प्री सेट पैटर्न के हिसाब से होता है, लेकिन इसमें ओपन लूप कंट्रोल में वेक्टर एल्गोरिथम डिसाइड करता है कि बेस्ट आउटपुट वोल्टेज क्या होगा, न कि वीवाइफ पैटर्न।
Close loop vector control, इसमें भी बेस्ट आउटपुट वोल्टेज के लिए वेक्टर एल्गोरिथम यूज़ किया जाता है। अब की डिफरेंस ये है कि इसमें स्पीड फीडबैक एनकोडर का यूज़ होता है। जब वेक्टर कंट्रोल के साथ स्पीड एनकोडर यूज़ हो जाता है तो आप motor से 200% टॉर्क तक ले सकते हैं, वो भी ज़ीरो स्पीड आरपीएम पर। यस, इसी फीचर के कारण VFD लोड को बिना मूव किए होल्ड कर सकता है, एकदम स्टैंड स्टिल, जैसे एलिवेटर्स, क्रेन्स या होइस्ट में रिक्वायर्ड होता है। स्पीड एनकोडर के कारण इसका जो आपका रिस्पॉन्स है 0 से 50 हर्ट्ज तक है, मतलब motor को आप 0 से 50 हर्ट्ज के बीच में कहीं पे भी चला सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं। स्पीड कंट्रोल है वन एस टू फिफ्टीन हंड्रेड तक है, हाईएस्ट मतलब 0.3 हर्ट्ज तक कंट्रोल कर सकते हैं। किसी भी कंट्रोल मेथड में अब तक का सबसे हाईएस्ट ये रेशो है, मतलब ऑपरेटिंग रेंज है। क्लोज लूप वेक्टर से आप motor को टॉर्क कंट्रोल मोड में भी चला सकते हैं। इससे VFD motor स्पीड की जगह motor टॉर्क को कंट्रोल करता है। ये उन एप्लीकेशन में चाहिए होता है जहाँ स्पीड से ज़्यादा टॉर्क इंपॉर्टेंट है, जैसे वाइंडर्स, रिवाइंडर्स और कैपिंग एप्लीकेशंस हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा ये VFD application पे प्रोग्राम, आप हमें ज़रूर बताएं। आपकी कोई अगर क्यूरी है तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.